सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education G N C T of Delhi की worksheet नंबर सत्ताईस डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास एट की worksheet है, सब्जेक्ट है साइंस। बाईस जनवरी दो हज़ार इक्कीस की worksheet है। टॉपिक है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स, जानवरों में जो जनन होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। We know that reproduction is a biological process in which a new organism is produce. हम जानते हैं जनन एक जैविक क्रिया है जिसमें एक नया जीव उत्पन्न होता है। पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता के लिए आवश्यक है। It is essential for the continuity of life on earth. It is of two type. ये पृथ्वी पर जीवन की निरंतरता के लिए आवश्यक है। ये दो प्रकार का होता है। फर्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, लैंगिक जनन। Two organism parent male and female are required for producing a new organism. एक नए जीव की उत्पत्ति के लिए दो जीव नर और मादा दोनों आवश्यक हैं। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, अलैंगिक जनन। Single organism can produce a new organism. एकल जीव एक नए जीव की उत्पत्ति के लिए पर्याप्त है। As we have already studied in the previous class that plants that reproduce sexually have male and female parts that are located in flower. Uh, जो जैसे कि हम पिछली कक्षा में भी पढ़ चुके हैं, लैंगिक जनन जो होता है उसमें लैंगिक जनन करने के लिए पौधे में नर और मादा जननांग होते हैं जो कि पौधे के फूल में स्थित होते हैं। In animal also male and female have different reproductive parts of organs. और जो जंतु होते जंतु होते हैं उनमें भी नर मादा में अलग अलग जनन अंग होते हैं। The main function of these reproductive organs is to produce the gametes. These fuse to form a zygote. तो ये जो uh, जनन अंग होते हैं इनका मुख्य कार्य क्या होता है? युग्मक का निर्माण करना होता है। ये युग्मक संलयित होकर इकट्ठे होकर युग्मनज का निर्माण करते हैं। It is a zygote which develops into a new individual. और ये युग्मनज तो जो होते हैं वो भ्रूण में और भ्रूण से ये एक नए जीव में विकसित होते हैं। This type of reproduction beginning from the fusion of male and female gametes is called sexual reproduction. और जैसे कि नर और मादा युग्मकों के संलयन द्वारा इस प्रकार के जनन को लैंगिक जनन कहते हैं। यहाँ पर अगर हम इसे स्पर्म को प्लस ओवम और प्लस जाइगोट न्यू इंडिविजुअल बनता है, ठीक है, एक प्रोसेस बताया हुआ है। अब देखिए, let us know about the reproductive parts in human and study the process of reproduction in them. आइए मनुष्यों के जनन तंत्र के बारे में जानते हैं और उनमें जनन की प्रक्रिया का अध्ययन करते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन ह्यूमन, मनुष्यों में लैंगिक जनन। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, नर जनन तंत्र बताया हुआ है जो आदमी में होता है। The male reproductive system include a pair of testes, Two sperm ducts and a penis. इसमें एक जोड़ा वृषण, दो शुक्राणु नलिका तथा एक शिश्न होता है। Testes produced the male gametes called sperm and a male hormone called testosterone. Testosterone testosterone बोलते हैं इसे। तो ये जो होता है ये टेस्टोस्टेरोन ये एक हार्मोन का उत्पादन करते हैं। जो वृषण होते हैं वो किसका, शुक्राणु का, स्पर्म का और इसका उत्पादन करते हैं। Million of sperms are produced by the testes. लाखों शुक्राणु वृषण द्वारा निर्मित होते हैं। Sperm is a single cell with all the usual cell components and half number of chromosome than the normal cell. ये एक एकल कोशिका की तरह होता है जिसमें, लेकिन इसमें गुणसूत्रों की संख्या सामान्य कोशिका से आधी होती है। दो sperm दो sperms are very small in size, each has a head, a middle piece and a tail. और इसके अंदर क्या होता है कि शुक्राणु जो होते हैं आकार में बहुत छोटे होते हैं, प्रत्येक में एक सिर, एक मध्य भाग और एक पूंछ होती है। The tail moves with whip like movement back and forth to propel the sperm towards the egg. और ये पूंछ सांप की तरह शुक्राणु शुक्राणु को अंडे की ओर ले जाने के लिए होती है। The sperm have to reach the uterus and fallopian tube in order to fertilize with the ovum to form zygote. तो ये शुक्राणुओं को गर्भाशय और फैलोपियन ट्यूब तक पहुंचना होता है ताकि युग्मनज बनाने के लिए डिंब के साथ निषेचन हो सके। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है, define reproduction, what is the difference between sexual and asexual reproduction. जनन को परिभाषित करें, लैंगिक और अलैंगिक जनन के बीच अंतर लिखिए। तो हमने पढ़ लिया है, बस अब हम क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं। कहाँ से लिखना है आपको, यहाँ से लिखना है, ठीक है, आपको यहाँ से लिखना है। रिप्रोडक्शन is a, reproduction से स्टार्ट करेंगे। Answer one is a biological process in which a new organism is produce. ठीक है, फिर आप लिख दीजिए, बस इतना ही लिख दीजिए। और पहले तो इसके बारे में, फिर अब हम इसके बारे में लिखेंगे। It is essential for the continuity of life of life on earth. It is of two type. पहला हम लिख देंगे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। लैंगिक जनन जो होता है, two organism parent male and female are required for producing a new organism. Second है asexual reproduction, single organism can produce a new organism. यहाँ तक आपका आंसर नंबर वन हो गया। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, डिफाइन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ठीक है, पहले सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को डिफाइन कर देते हैं हम। यहाँ से आपको लिखना है द, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। The main function of these reproductive organs is to produce the gametes. These gametes uh, fuse to form a zygote. It is zygote which develops into a new individual. This type of reproduction beginning from the fusion of male and female gametes is called sexual reproduction. पहले आप इतना लिखेंगे, फिर उसके बाद आप लिख देंगे इसका answer no it doesn't occur only in plants. ठीक है, ये केवल प्लांट्स में ही नहीं होता है, एनिमल्स में भी होता है, ह्यूमंस में भी होता है। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन नंबर थ्री है, draw a well labelled diagram of male reproductive system, name the male reproductive organs. इसमें आपको क्या करना है कि इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा हुआ है कि ये जो नर जनन तंत्र है उसका एक नामांकित आरेख बनाइए और उसके नाम भी लिखिए। तो देखिए ये दिया हुआ है बच्चों, ये बनाना है आपको पूरा, ये वाला ऐसे करके ये बनाने हैं, ये बनाने हैं, ये बनाने हैं, ठीक है। और फिर इनके स्पर्म डक्ट, पेनिस, टेस्टिस, ये नाम भी लिखने हैं। ये बिल्कुल सेम पिक्चर आप ड्रॉ कर देना, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, what is the term given to male gametes, where it is produce. तो आंसर नंबर फोर आप लिखेंगे यहाँ से। देखिए the male reproductive systems, यहाँ से लिखना स्टार्ट करना, includes a pair of testes, singular testes, ठीक है, सिंगुलर टेस्टीज। सेकंड नंबर डाल के लिखेंगे आप two sperm ducts and testes produce the male gametes called sperms and a male hormones called testosterone. ठीक है, यहाँ तक लिख लेंगे आंसर फोर। अब question number five true false है। पहला, sperm is not a single cell structure. ठीक है, इसके बारे में, स्पर्म के बारे में पूछा हुआ है आपसे कि जो स्पर्म है, जो शुक्राणु है, एक एकल कोशिका नहीं है, तो ये फॉल्स है क्योंकि ये सिंगल सिंगल सेल स्ट्रक्चर ही होती है, तो इसमें आप फॉल्स लिख देंगे। सेकंड पूछा हुआ है, testes produce sperm and testosterone hormone, जो वृषण शुक्राणु और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का उत्पादन करते हैं, तो इसमें लिखेंगे बच्चों आप ट्रू। ठीक है, आपकी worksheet सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.